Guys hello and welcome to the Royal Gamer YouTube channel. तो गाइस कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स और ट्रिक्स मैं बता रहा हूँ जिससे कि आपका 100% प्ले स्टेशन 5 जो है ड्यूरिंग restock प्री बुक हो जाएगा। तो गाइस सबसे पहला काम हमको क्या करना है कि हमको एक ऐसा नोटिफिकेशन का एक तरीका चाहिए जिससे कि हमको ये पता चले कि अब किस ई कॉमर्स की साइट पे ये अभी अवेलेबल है। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि एक ट्विटर वाला बोट होता है तो उसको आपको फॉलो करना है और उसके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेना है। मैं ट्विटर के बोट का लिंक जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे रहा हूँ, आप वहाँ से उसको फॉलो करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा, जिससे क्या होगा कि जब भी जिस भी साइट पे इसका restock आता है तो वहाँ पे उसका लिंक भी आता है, तो आप डायरेक्टली वहाँ से क्लिक करके उसको बाय कर पाएंगे। अब गाइज बहुत सारी कॉमर्स ई कॉमर्स की वेबसाइट पे प्ले स्टेशन 5 लिस्ट होता है, लेकिन मैं आपको तीन ऐसी वेबसाइट्स बताता हूँ, वहाँ पे आप प्रेफर करके वहाँ पे ही आपका ध्यान ज़्यादा रखिए। सबसे पहला जो मोस्ट फेवरेबल जो वेबसाइट है वो है अमेज़ॉन की। तो सबसे ज़्यादा restock जो मिलेगा हमको देखने को मिलेगा अमेज़ॉन पे। तो गाइज़ आपको क्या करना है, अगर आपका अमेज़ॉन का अकाउंट नहीं है तो अकाउंट बना लीजिए और उसको अपने पीसी या मोबाइल जहाँ से भी आपको प्री बुक करना है वहाँ पे आपको लॉगिन करके रखना है। इसके बाद जो सेकंड प्रायोरिटी आपकी होती है, तो सेकंड प्रायोरिटी आपकी है shop at S C. Shop at S C पे भी आपको मतलब ज़्यादा restock देखने को मिलता है, तो वहाँ से भी आप इजीली बुक कर सकते हैं। और शॉप एट एस सी में गाइज आपको क्या करना है, अपना आईडी पासवर्ड बना के उसमें भी आपको लॉगिन करके रहना है। लेकिन शॉप एट एस सी पे मैंने एक ग्लिच देखा है, उसमें होता क्या है गाइज कि आ, मतलब जैसे अगर आपने आज लॉगिन करके रखा और कल आप दोबारा अगर उस पेज को खोलेंगे तो वहाँ पे आपका लॉगिन नहीं रहता है। तो जब भी restock आने वाला हो तो उससे कुछ देर पहले एक बार ज़रूर चेक कर लें कि आपका अकाउंट लॉगिन है या नहीं है। नहीं हो तो उसी से पहले आप उसको लॉगिन कर लीजिए। और गाइज जो हमारी थर्ड प्रायोरिटी है, थर्ड प्रायोरिटी होगी आपकी रिलायंस डिजिटल। तो आ, उसका जब भी restock आता है तो उस पर हमेशा restock आता है और काफ़ी अच्छा restock होता है उस पर। तो रिलायंस डिजिटल में भी आप अपना अकाउंट बना लीजिए, आईडी पासवर्ड सेव कर लीजिए। फ्लिपकार्ट के बारे में मतलब मैं काफ़ी ज़्यादा अंधेरे में हूँ, क्योंकि फ़्लिपकार्ट का कभी भी मुझे restock के दौरान जब भी restock हर साइट पे होता है तो ये जो फ़्लिपकार्ट है यहाँ पे कभी भी मुझे restock देखने को नहीं मिला है। एक दो बार ज़रूर मिला है, बाकी अधिकतर समय पे इसका restock कब आता है कब जाता है वो किसी को नहीं पता है। अब गाइज आपको क्या करना है कि जब भी आप प्री बुक करें तो एक से ज़्यादा डिवाइस पे भी आप ट्राई आउट कर सकते हैं। जैसे अगर आपके पास में घर में पीसी है तो पीसी से एक ट्राई कर लीजिए। पीसी पे जैसे अमेज़ोन पे लॉगिन करके आप वहाँ पे देख रहे हैं, और जैसे मोबाइल वगैरह है तो वहाँ पे शॉप एट एस सी या दूसरी sites हैं वहाँ पे आप कर सकते हैं।
अच्छा, इसमें एक चीज़ और बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस कि लोग बाग क्या होता है कि जैसे restock 12 बजे आता है तो 12 बजे से 15-20 मिनट तक तो वो लोग एक्टिव रहते हैं, लेकिन उसके बाद में क्या होता है कि वो सोचते हैं अब तो restock ख़त्म हो गया है तो अब उनका प्री बुक नहीं हो पाएगा। लेकिन मैं आपको बता दूं कि गाइस मेरा ये पर्सनल एक्सपीरियंस है, मैं क्योंकि रेगुलरली लाइव स्ट्रीम करता हूं इस restock की, तो इनके जो ड्रॉप्स हैं ना वो आपको मिलते रहते हैं 2-3 बजे तक लगातार। इनके ड्रॉप्स बीच बीच में रुक रुक के आते रहते हैं, जैसे 10-15 मिनट बाद में दोबारा कुछ जो कुछ मतलब किसी वेबसाइट पे आता है फिर दूसरी पे आता है, तो ऐसे रेगुलरली ये दो तीन बारह बजे से चालू होकर 2-3 बजे तक ये चलता रहता है इसका। तो आपको क्या है, थोड़ा सा 2-3 घंटे जिस दिन ये restock आ रहा है तो आपको क्या है एक्टिव रहने की ज़रूरत है उसमें, और आप वो ट्विटर वाला जो बोट है उसको 100% आप वो करके रख लीजिए। अच्छा, इसमें एक चीज़ और है कि आपको आपका जो पेमेंट मेथड है वो भी आपको सेव करके रखना चाहिए। अब जो अमेज़न वगैरह पे तो आपका पेमेंट मेथड सेव होता है, जैसे अमेज़न पे, रिलायंस डिजिटल पे आप सेव कर सकते हो, लेकिन shopatsc पे ऐसा होता है कि आपको पेमेंट जो आपका मेथड होता है वो सेव करने का ऑप्शन नहीं होता है। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि एक छोटा सा कोई या तो आइटम एक बार आपको परचेस करना पड़ेगा, जिससे कि उसका आपका जो पेमेंट का ऑप्शन है वो उसमें सेव हो जाता है। नहीं तो और कोई ऑप्शन उसमें डायरेक्टली दिया नहीं होता है जिससे कि आप उसको जाके वहाँ पे आपका पेमेंट मेथड को सेव करो। पेमेंट मेथड को सेव करके रखना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि कैश ऑन डिलीवरी जो है वो हर वेबसाइट के थ्रू आपको नहीं मिलती है। ये फ्लिपकार्ट वगैरह और एक दो वेबसाइट्स पे और मिलती है आई थिंक. अमेजोन का मुझे क्लियरली पता नहीं है कि कैश ऑन डिलीवरी है, I think cash on delivery उस पर नहीं है शायद। तो कैश ऑन डिलीवरी का जो ऑप्शन है वो फ्लिपकार्ट पे अवेलेबल है, तो मतलब जहाँ से आप देख लीजिए, वैसे फ्लिपकार्ट पे अधिकतर आता नहीं है restock. और आपको और ज़्यादा मदद के लिए मैं लाइव स्ट्रीम करता हूँ, कल भी मैं लाइव स्ट्रीम करने वाला हूँ, 12 बजे से कुछ समय पहले करने स्टार्ट हो जाएगा वो, और वहाँ पे मैं रेगुलरली आपको बताऊँगा कि यहाँ पे आ रहा है, यहाँ पे आ रहा है, तो आप मेरे जो लाइव स्ट्रीम को फॉलो करके भी आप देख सकते हो। मैं आपको बिल्कुल 100% गाइड करूँगा, बहुत सारे लोगों को मिला है हमारी हेल्प से। तो होप करता हूँ कि इस वीडियो में मैंने जो बताया आप इनको फॉलो करोगे तो आपका 100% प्ले स्टेशन 5 जो है वो pre order हो जाएगा। And thanks for watching Royal Gamer YouTube channel and bye.